दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि हमने दो Running shoes को पहले कवर किया था और उन्हीं का आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं। दोनों ही Running shoes प्रीमियम क्वालिटी के Running shoes हैं, दोनों ही ASICS ब्रांड के Running shoes हैं और साथ ही साथ मिड बजट सेगमेंट के अंदर ये दोनों Running shoes काफ़ी अच्छे Running shoes हैं। मुझे इस पर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे थे कि इन दोनों Running shoes के कंपैरिजन पे वीडियो बनाइए। तो ये दोनों Running shoes हैं, एक है ASICS का gel contend 7 और दूसरा है ASICS jolt 3 running shoes. दोस्तों, दोनों ही अपने प्राइस सेगमेंट के अंदर काफ़ी अच्छे Running shoes हैं और ये Runners की काफ़ी अच्छी पसंद वाले Running shoes हैं जो इस कैटेगरी में चलते हैं और Runners इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। तो इन दोनों Running shoes को पहन के आप आसानी से 5 टू 10 किलोमीटर तक रनिंग कर सकते हैं और ये आपको लॉन्ग रन में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। दोस्तों, इन Running shoes में आपको काफ़ी अच्छा ग्रिप एंड ट्रैक्शन देखने को मिलता है, साथ ही साथ हार्ड सरफेस पे भी आप इसमें आसानी से रनिंग कर सकते हैं। लॉन्ग ड्यूरेशन रनिंग करने में आपको काफ़ी कंफर्टेबल फील आएगा, आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी इन Running shoes के साथ जब भी आप 5 किलोमीटर से लेकर 10 किलोमीटर रनिंग करते हैं। और साथ ही साथ ये जो Running shoes है काफ़ी ड्यूरेबल, काफ़ी कंफर्टेबल और साथ ही साथ बेटर कुशनिंग वाले Running shoes हैं। हालांकि दोस्तों, इन दोनों Running shoes को हमने पहले कवर कर रखा है, लेकिन इन दोनों का कंपैरिजन हमने नहीं किया। अगर आपका बजट 4000 के आसपास या 3000 के आसपास है तो आप इन दोनों Running shoes में से कौन सा आपके लिए बेस्ट हो सकता है जानने के लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप ASICS gel contend 7 या फिर ASICS jolt 3 में कंफ्यूज है तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपको ज़रूर इस वीडियो को एंड तक देखना चाहिए। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जहां पे आपको health, fitness and lifestyle related tips and tricks मिलते हैं। साथ ही साथ अगर आपने हेल्दी अपडेट्स के लिए हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर करें, जहां पे आपको डेली हेल्दी अपडेट्स देखने को मिलते हैं। सारे के सारे Running shoes के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जो टॉप हमारे Running shoes है रिकमेंडेड, वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। आप चाहें तो वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों, करते हैं वीडियो को शुरू। दोस्तों, यहाँ पे हम बात करेंगे दोनों Running shoes के फीचर्स की, उसके बाद हम यहाँ पे कंक्लूजन की बात करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे कवर करते हैं ASICS jolt 3 running shoes. दोस्तों, ये Running shoes काफ़ी बेहतरीन Running shoes है अपनी price range के अंदर। अगर हम इसके अपर मटेरियल की बात करते हैं तो इसमें आपको सिंथेटिक मैश देखने को मिलता है, जो इस Running shoes को काफ़ी अच्छी ब्रीदेबिलिटी देता है, साथ ही साथ इस Running shoes को काफ़ी ड्यूरेबल एंड फ्लेक्सिबल बनाता है। वहीं दोस्तों, इसके मिडसोल में ईवीए मिडसोल का यूज़ किया गया है, जो इसे बेटर फ्लेक्सिबिलिटी देती है और काफ़ी अच्छी कुशनिंग देती है। और ये Running shoes जीटी सीरीज से एक इंस्पिरेशन लेके बनाया गया है। दोस्तों, वहीं अगर हम इसकी कुशनिंग की बात करते हैं तो कुशनिंग काफ़ी अच्छी है इसकी, आपको बेटर कुशनिंग देखने को मिलती है। ईवीए मिडसोल होने की वजह से इसकी कुशनिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है और जब भी, भी आप लॉन्ग ड्यूरेशन रनिंग करते हैं तो जो आपके फीट पे शॉक लगता है उसको एब्जॉर्ब करने में काफ़ी हद तक ये कारगर है। दोस्तों, वहीं अगर हम इसकी कंफर्टेबिलिटी की बात करें तो ASICS jolt 3 के अंदर आपको 4 फुट फिट देखने को मिलता है और साथ ही साथ सॉफ्ट ऑर्थोलाइट शॉक लाइनर देखने को मिल जाता है, जो आपको काफ़ी कंफर्टेबल राइड देने में हेल्प करता है। दोस्तों वहीं अगर हम इसके आउटसोल की बात करते हैं तो इसमें रबर आउटसोल का यूज़ देखने को मिलता है, जो इसकी ग्रिप एंड ट्रैक्शन को काफ़ी अच्छा बना देता है और आपको हार्ड सरफेस से लेके हर एक सरफेस पे रनिंग करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। दोस्तों रबर आउटसोल होने की वजह से आप आसानी से किसी भी सरफेस पे इस पर लंबी ड्यूरेशन तक रनिंग कर पाते हैं और आपकी जो ग्रिप एंड ट्रैक्शन है वो काफ़ी अच्छी रहती है। इसके साथ ही दोस्तों इसके आउटसोल में आपको काफ़ी अच्छा डिज़ाइन देखने को मिलता है, जो इसकी ग्रिप को काफ़ी बढ़ा देता है और आपको हर एक सरफेस पर रनिंग करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। वहीं दोस्तों अगर हम इस Running shoes के वेट की बात करते हैं तो ये लाइट वेट कैटेगरी के अंदर आता है। इसका वेट अराउंड 300 ग्राम है, जो काफ़ी लाइट वेट है और आपको ये काफ़ी अच्छा फील कराएगा। जब भी आप इसे पहन के लॉन्ग ड्यूरेशन रनिंग करेंगे तो आपको काफ़ी लाइट वेट फील होगा। दोस्तों वहीं अगर हम इसके लुक वाइज बात करें तो ये Running shoes काफ़ी स्टाइलिश है और आपको काफ़ी अच्छा लगता है जब भी, भी आप इसे पहन के रनिंग करेंगे या फिर आप इसे कैजुअल लुक के साथ कैरी करेंगे। दोस्तों ये काफ़ी अच्छा Running shoes है इस price range के अंदर और खासकर Mid Budget रेंज के अंदर ये काफ़ी अच्छा Running shoes है, काफ़ी अच्छी चॉइस हो सकती है आपकी। वही दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पे सेकंड Running shoes की, जो है हमारा ASICS gel contend 7। इसके बाद हम यहाँ पे बात करेंगे इन दोनों Running shoes में आपको किसके लिए जाना चाहिए, कौन सा आपके लिए ज़्यादा बेहतर हो सकता है। वैसे दोनों ही काफ़ी अच्छे Running shoes है। दोस्तों यहाँ पे अगर बात करते हैं ASICS gel contend 7 running shoes के फीचर्स की, तो इसके अपर मटेरियल में आपको इंजीनियर्ड अपर मैश देखने को मिलता है, जो इस Running shoes को काफ़ी एयरी एंड ब्रीदेबल बनाता है, मोर एयरी बनाता है as compare to ASICS jolt 3 running shoes. वहीं दोस्तों इसको काफ़ी मोर सपोर्टिव और साथ ही साथ ड्यूरेबल भी बनाता है। वहीं अगर हम इसके मिडसोल की बात करते हैं तो इसमें एम्पलीफोम मिडसोल का यूज़ किया गया है, जो इसे काफ़ी ड्यूरेबल बनाता है और काफ़ी अच्छी कुशनिंग आपको देता है। इसके साथ ही दोस्तों इस Running shoes में आपको रियर फुट जेल टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है और साथ ही साथ जैसे मैंने पहले बताया एम्पलीफोम मिडसोल होने की वजह से ये काफ़ी अच्छा कुशनिंग वाला Running shoes बन जाता है। अगर आप हार्ड सरफेस पर रनिंग कर रहे हैं तो आपको काफ़ी अच्छी कुशनिंग ये प्रोवाइड कराएगा। ये बेटर कुशनिंग दे सकता है आपको ASICS jolt 3 running shoes से और इसमें कोई भी दो राय नहीं है कि जो एसिक्स के जेल सीरीज़ है उसकी कुशनिंग काफ़ी अच्छी होती है। वहीं दोस्तों अगर हम इसकी कंफर्टेबिलिटी की बात करते हैं तो इसमें ऑर्थोलाइट शॉक लाइनर आपको देखने को मिल जाता है, जो आपके कंफर्ट को बढ़ाता है, साथ ही साथ शॉक एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। दोस्तों इसके साथ ही आपको इसमें गाइडेंस लाइन टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है, जो आपको रनिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है और आपके पेस को इंप्रूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। दोस्तों वहीं अगर हम इसके आउटसोल की बात करते हैं तो इसमें आपको रबर आउटसोल देखने को मिलता है, जो इस Running shoes को काफ़ी अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी तो देता ही है, साथ ही साथ आपको काफ़ी अच्छा ग्रिप एंड ट्रैक्शन भी प्रोवाइड कराता है और आपको किसी भी सरफेस पर रनिंग करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है और आपकी जो एंटी स्किड प्रॉपर्टी है उसको जनरेट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, जिससे आप किसी भी सरफेस पे आसानी से रनिंग कर पाते हैं। लुक वाइज भी Running shoes काफ़ी अच्छा है दोस्तों। अगर हम इसके वेट की बात करते हैं तो अराउंड 650 ग्राम है, थोड़ा सा हैवी है as compare to ASICS jolt 3 running shoes, लेकिन इसमें काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है जो आपको रनिंग के दौरान काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी।
वहीं दोस्तों अगर हम इसकी बात करें इस Running shoes की, तो इसमें रबर मिडसोल होने की वजह से इसका जो वेट है वो थोड़ा सा हैवी हो जाता है as compare to ASICS jolt 3, और आपको ये 5000 से कम प्राइस के अंदर देखने को मिलता है। ये एक काफ़ी बेटर कुशनिंग वाला Running shoes है मिड रेंज प्राइस सेगमेंट के अंदर। वहीं दोस्तों अगर हम कंक्लूजन की यहाँ पे बात करते हैं कि ASICS jolt 3 running shoes या फिर ASICS का gel contend 7 किसके लिए आपको जाना चाहिए, तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि ASICS gel contend 7 के लिए तब आप जा सकते हैं जब आपका बजट 3000 से ज़्यादा हो, आप पैसे खर्च कर सकते हैं 4000 5000 के आसपास, तो आप ASICS gel contend 7 के लिए बेझिझक जा सकते हैं क्योंकि ये Running shoes काफ़ी अच्छा है, आपको काफ़ी अच्छी ग्रिप भी देगा, काफ़ी अच्छी आपको कुशनिंग देगा और आपके रनिंग एक्सपीरियंस को भी इनहेंस करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। वहीं अगर आप बात करते हैं कि आपका बजट 3000 के आसपास है तो आप ASICS jolt 3 के लिए जा सकते हैं क्योंकि वो इस बजट के अंदर काफ़ी अच्छा Running shoes है और काफ़ी अच्छा रनिंग एक्सपीरियंस आपको उस Running shoes के साथ भी देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे आपके प्रेफरेंस पे भी काफ़ी कुछ मैटर करता है और साथ ही साथ बजट पे भी आपके काफ़ी कुछ मैटर करता है। दोनों ही Running shoes अपने प्राइस सेगमेंट के अंदर काफ़ी अच्छे हैं। अगर आपका बजट कम है तो आप ASICS jolt 3 के लिए जा सकते हैं, अगर आपका बजट 5000 के आसपास है तो आप ASICS gel contend 7 के लिए जा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे दोनों ही Running shoes के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। हो सकता है कि आपको वहाँ पे डिस्काउंट देखने को मिल जाए, आप जाके वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये थी हमारी comparison video between the two premium ASICS running shoes, जो है ASICS gel contend 7 और दूसरा था ASICS का jolt 3 running shoes. दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चंस करना ना भूलें। तो दोस्तों करते हैं वीडियो को यहीं पे वाइंड अप, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.